हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा Business Studies के एक और टॉपिक जिसका नाम है Automatic Vending Machine. ये भी एक Retail Trade का पार्ट है। तो Automatic Vending Machine क्या है? It is a new form of direct retailing. इसमें क्या होता है, एक पर्टिकुलर जगह पे Automatic Vending Machine रख दी जाती है, उसमें सारा सामान होता है, आपको सिक्के सुक्के डालने होते हैं पर्टिकुलर टाइप के, तो आपको सामान मिल जाता है, दुकान खोलने की ज़रूरत नहीं या दुकानदार को बैठने की ज़रूरत नहीं। It is a machine operated by coins और tokens. The buyer inserts a coin और token in the machine and receives a specific quantity of product from the machine. उस प्रोडक्ट का एक पर्टिकुलर चीज़ आ जाती है। जैसे एयरपोर्ट्स वगैरह में Automatic Vending Machine में जो मिनरल वाटर्स है उनकी बॉटल होंगी या पेप्सी कोक वगैरह की होंगी, ठीक है। तो large scale retailing is possible through vending machines by placing the machines at convenient location such as petrol pumps और रेलवे स्टेशन, एयरपोर्ट्स। तो लार्ज स्केल पे बल्क में रिटेलिंग की जा सकती है इन मशीनों के थ्रू, अगर इनको किसी ऐसी जगह पे रखा जाए इन मशीन्स को जहाँ पे कस्टमर का फुटस्टेप बहुत ज़्यादा, कस्टमर आते जाते रहते हैं। और ज़्यादातर ये रेलवे स्टेशन, एयरपोर्ट्स या पेट्रोल पंप्स पे फॉरेन में तो मैंने बहुत देखी हैं, और इंडिया में आजकल चल, चलन शुरू हुआ है इनका, मगर इतना ज़्यादा नहीं है। अब इसकी मेरिट्स क्या हैं Vending Machine की, फ़ायदे क्या हैं? Buying round the clock is possible. आप 24 आवर्स कभी भी जाके सिक्का डालो या कुछ डालो या पैसे डालो, आपको सामान मिल जाएगा, ठीक है। The customer gets fresh supply of goods with uniform weight and quality. उनको एक जैसी क्वालिटी मिलेगी। आप जैसे नोट डालते हो, नोट भी डालने की आती मशीन, वो रीड कर लेती है और आपको वही सेम क्वालिटी का सामान देती है जो वो <clears throat> मतलब हर किसी को देती है। नो रिक्वायरमेंट फॉर सेल्समैन, इससे भाई सेल्समैन की तनख्वाह बच गई, सेल्समैन का टेंशन नहीं रही, ठीक है। अगर दुकान पे आप सेल्समैन को बैठाते पता नहीं वो क्या कर रहा है क्या नहीं कर रहा है, आपको उसका भी डर रहेगा। नेक्स्ट ड्रॉबैक्स क्या है Vending Machine के? Initial investment to install the machine is quite high, machine बहुत महंगी आती है। Machine requires regular maintenance and repair, क्योंकि भाई मशीन है ये तो ख़राब तो हो ही सकती है, तो इसमें रेगुलर मेंटेनेंस वगैरह चाहिए। Coins of exact shape and size are required to operate the machine. तो मशीन को ऑपरेट करने के लिए क्या चाहिए होगा, एक जो कॉइन या नोट होंगे वो स्पेसिफिक डिनोमिनेशन के होने चाहिए। अगर इधर उधर की डिनोमिनेशन के आपके पास नोट हुए तो क्या पता ना चले, समझ गई बात। तो ये भी बड़ा चक्कर है। I hope ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई हो तो please like share and subscribe. Next video में मैं लेके आऊँगा GST क्या होता है, Goods & Service Tax क्या होता है, कब आया था, कैसे कैसे होता है। Till then take care, have a nice day.